नमस्कार दोस्तों, Gyan Ki Gathari चैनल में उमा शंकर शर्मा की तरफ से आप सभी का स्वागत है।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और खुश होंगे। आज हम बढ़ई के उन सारे औजारों का नाम हिन्दी और इंग्लिश में एक एक करके जानेंगे, जिन औजारों से बढ़ई लकड़ी के काम को आसानी एवं सुदृढ़ तरीका से करते हैं। इससे पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लगे हाथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप वीडियो देखना मिस न करें।
सब्सक्राइब करने में पैसा कोई थोड़े ना लगता है।
वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो के अंत तक बने रहिए, तभी आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आइए बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले औजार का डिब्बा। औजार के डिब्बे को इंग्लिश में टूल बॉक्स बोलते हैं। ये है फीता, जिसे इंग्लिश में मेजरिंग टेप बोलते हैं। ये है आरी। आरी को इंग्लिश में सा बोलते हैं। ये है लकड़ी काटने की आरी। इंग्लिश में इसे हैंड सा या पैनल सा बोलते हैं। ये है लोहा काटने की आरी। इंग्लिश में इसे हैक्सा बोला जाता है। ये है मापन आरी। इंग्लिश में इसे चैन सा बोला जाता है। ये है तिकोरी या रेती। इंग्लिश में इसे ट्रायंगुलर फाइल बोलते हैं। ये है बसूला। इंग्लिश में इसे एज बोलते हैं। ये है बड़ा रंदा। इंग्लिश में इसे जैक प्लेन बोला जाता है। ये है गुटका रंदा। इंग्लिश में इसे स्मूथिंग प्लेन बोलते हैं। ये है पतामी रंदा। इसे इंग्लिश में रिबेट प्लेन बोलते हैं। ये है हथौड़ा। इंग्लिश में इसे हैमर बोलते हैं। ये है क्रॉस पिन हथौड़ा। इंग्लिश में इसे क्रॉस पिन हैमर बोलते हैं। ये है पंजेदार हथौड़ा। इसे इंग्लिश में क्लो हैमर बोलते हैं। ये है लकड़ी का हथौड़ा। इसे इंग्लिश में मैलेट बोलते हैं।
ये है गुनिया, इसे इंग्लिश में ट्राई स्क्वायर बोलते हैं। ये है माइटर गुनिया, इसे इंग्लिश में माइटर स्क्वायर बोलते हैं। ये है जमूरा, जमूरा को इंग्लिश में पिंसर बोलते हैं। ये है रेती, रेती को इंग्लिश में फाइल बोला जाता है। ये है तिकोरी, तिकोरी को इंग्लिश में ट्रायंगुलर फाइल बोलते हैं। ये है गोल रेती, गोल रेती को इंग्लिश में राउंड फाइल बोला जाता है। ये है चौरसी, चौरसी को इंग्लिश में चीजल बोला जाता है। ये है चूल चौरसी, चूल चौरसी को इंग्लिश में मोर्टिस चीजल बोलते हैं। ये है चौड़ी चौरसी, इसे इंग्लिश में चॉपिंग चीजल बोलते हैं। ये है लंबी चौरसी, इसे इंग्लिश में पैरिंग चीजल बोलते हैं। ये है सुदृढ़ चौरसी, इसे इंग्लिश में फार्मर चीजल बोला जाता है। ये है बेवल चौरसी, इसे इंग्लिश में बेवल चीजल बोला जाता है। ये है खतकस, इंग्लिश में इसे मार्किंग गेज बोला जाता है। ये है चूल पैमाना, इंग्लिश में इसे मॉर्टिस गेज बोला जाता है। ये है सिकंजा, सिकंजा को इंग्लिश में वाइस बोला जाता है। ये है टी सिकंजा, इंग्लिश में इसे टी बार क्लैंप बोलते हैं। ये है मेज का सिकंजा, इंग्लिश में इसे बेंच वाइस बोलते हैं। ये है जी सिकंजा, इंग्लिश में इसे जी क्लैंप बोलते हैं। ये है माइटर सिकंजा या कॉर्नर सिकंजा, इंग्लिश में इसे माइटर क्लैंप या कॉर्नर क्लैंप बोला जाता है। ये है सिल्ली या पत्थर, इंग्लिश में इसे शार्पनिंग स्टोन बोला जाता है। ये है चॉकिंग गन, इंग्लिश में भी इसे चॉकिंग गन ही बोला जाता है। ये है रिप्ट गन, रिप्ट गन को इंग्लिश में रिविट गन बोला जाता है। ये है कील ठोकने की गन, इंग्लिश में इसे नेल गन बोला जाता है। ये है गोंद बंदूक। गोंद बंदूक को इंग्लिश में ग्लू गन बोला जाता है। ये है चक्की। चक्की को इंग्लिश में ग्राइंडर बोला जाता है। ये है बर्मा। बर्मा को इंग्लिश में ड्रिल बोला जाता है। ये है निहाई। निहाई को इंग्लिश में एनविल बोला जाता है। ये है परकार। परकार को इंग्लिश में कंपास बोला जाता है। ये है सुम्भी। इंग्लिश में इसे पंच बोला जाता है। ये है केंद्र छिद्रक। इंग्लिश में इसे सेंटर पंच बोला जाता है। ये है सुआ या टेकुआ। इंग्लिश में इसे एवल बोला जाता है। ये है स्टील स्क्राइबर। इसे इंग्लिश में भी स्टील स्क्राइबर ही बोला जाता है। ये है साहुल। साहुल को इंग्लिश में प्लम बब बोलते हैं। ये है मार्किंग धागा। इंग्लिश में इसे मार्किंग थ्रेड बोला जाता है। ये है समतल मापने का पाइप। इंग्लिश में इसे वाटर लेवल पाइप बोला जाता है। ये है समतल नापने का यंत्र। इंग्लिश में इसे स्पिरिट लेवल बोला जाता है। ये है नापने वाला। इंग्लिश में इसे स्पैनर बोला जाता है। ये है पेचकस। पेचकस को इंग्लिश में स्क्रू ड्राइवर बोला जाता है। ये है प्लास। प्लास को इंग्लिश में प्लायर बोला जाता है। ये है नुकीला प्लास। नुकीला प्लास को इंग्लिश में नीडल नोज प्लायर बोला जाता है। ये है पकड़ सरौता। इंग्लिश में इसे वाइज ग्रिप्स बोलते हैं। ये है पकड़ सरोता। इसे इंग्लिश में ग्रिप प्लायर बोलते हैं। ये है पाना। पाना को इंग्लिश में रिंच बोलते हैं। ये है पाइप का पाना। इसे इंग्लिश में पाइप रिंच बोला जाता है।
ये है एडजस्टेबल पाना, इंग्लिश में इसे एडजस्टेबल रिंच बोला जाता है। ये है कील, इंग्लिश में इसे नेल बोला जाता है। ये है पेंच, पेंच को इंग्लिश में स्क्रू बोला जाता है। ये है रेगमाल, रेगमाल को इंग्लिश में सैंड पेपर बोलते हैं। और आज का सवाल, जमूरा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? आप लोग कमेंट कीजिए और कमेंट बॉक्स में इसका जवाब लिखिए। आपके जवाब का हमें इंतजार रहेगा।
उम्मीद है कि हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। जैसे ही हमारी नई वीडियो आएगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन जाएगा और आप वीडियो देख सकेंगे। जब तक खुश रहिए, आबाद रहिए और हमारी वीडियो को वॉच कीजिए। जय हिंद।